जगदीशपुर थाना क्षेत्र के भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर पुरैनी हबीबिया मदरसा के निकट रविवार सुबह एक बेलगाम कंटेनर ने ऑटो को जोरदार टक्कर मार दी, जिससे ऑटो में सवार तीन महिला सहित चार लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए। सभी जख्मी को आनन फानन में घटनास्थल से उठाकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जगदीशपुर लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद दो महिला की स्थिति को गंभीर देखते हुए उन्हें बेहतर इलाज के लिए मायागंज अस्पताल रेफर कर दिया गया। वहीं दो जख्मी का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जगदीशपुर में ही इलाज किया जा रहा है। बता दें कि ऑटो सवार सभी लोग भागलपुर से गंगा स्नान कर अपने गांव हरना जा रहे थे, तभी यह दुर्घटना हो गई। घायलों में हरना निवासी अरविंद सिंह की पत्नी रूबी देवी, चंदर यादव की पत्नी बीना देवी, कृपाली मंडल की पत्नी रुद्रो देवी तथा छोटू यादव का पुत्र राजेश यादव शामिल है। अजगैबीनाथ धाम गंगा घाट पर छठ पूजा को लेकर बिहार एवं झारखंड सहित कई राज्यों से छठव्रती महिलाएं उत्तरवाहिनी में गंगा स्नान करने पहुंची। ऐसी मान्यता है कि उत्तरवाहिनी गंगा में छठव्रती महिलाएं गंगा स्नान कर उत्तरवाहिनी गंगा जल लेकर अपने अपने घरों में छठ पूजा में पकवान, खरना का महाप्रसाद सहित अन्य पूजा सामग्री में उपयोग कर छठ मनाते हैं। इसलिए कई राज्यों सहित पास पड़ोस के जिलों के छठव्रती महिला गंगा स्नान के लिए उत्तरवाहिनी गंगा तट पर पहुंचती है। स्थानीय पंडा ने बताया कि यह परंपरा वर्षों से चली आ रही है। उत्तरवाहिनी गंगा होने के कारण बिहार झारखंड से सटे पड़ोसी राज्य के लोग छठ पूजा में गंगा स्नान के लिए यहां पहुंचते हैं। गंगा स्नान करने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की दिक्कत न हो, इसको लेकर सुल्तानगंज थाना अध्यक्ष लाल बहादुर ने शहर के विभिन्न चौक चौराहों पर पुलिस पदाधिकारी की प्रतिनियुक्ति की थी। छठ महापर्व को लेकर सुल्तानगंज स्थित उत्तरवाहिनी गंगा में स्नान करने विभिन्न जिलों से पहुंचे श्रद्धालुओं के साथ मंगलसूत्र व चैन स्नैचिंग करती छह महिला को स्थानीय लोगों ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। पकड़े गए महिला के पास से पुलिस ने एक मंगलसूत्र और एक चेन बरामद किया है। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि पकड़े गए उक्त महिला भीड़ का फायदा उठाते हुए महिलाओं को अपना शिकार बनाते हुए गले से चैन, मंगलसूत्र, कान की बाली सहित अन्य चीजों की चोरी की घटना को अंजाम दे रही थी। बांका जिला के शंभूगंज से गंगा स्नान करने पहुंची महिला श्रद्धालु सावित्री देवी ने बताया कि दो तीन महिला मिलकर मेरा चैन खींचकर भाग गई। नाथनगर से गंगा स्नान को पहुंची महिला सुमित्रा देवी ने बताया कि मेरा भी मंगलसूत्र छीनकर भाग गया। वहीं बांका जिला के फुल्ली डूमर से आई एक महिला का भी चैन छीनतई की बात सामने आ रही है। पूरे मामले को लेकर सुल्तानगंज थाना अध्यक्ष ने बताया कि एक भी पीड़िता के द्वारा थाने में लिखित आवेदन नहीं दिया गया है। फिलहाल पकड़े गए महिला से कड़ी पूछताछ की जा रही है और उनके अन्य सहयोगी का पता लगाया जा रहा है। लोक आस्था के महापर्व छठ की शुरुआत सोमवार से हो जाएगी, लेकिन महापर्व से पूर्व भागलपुर के विभिन्न गंगा तटों पर गंगा स्नान को लेकर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखी गई। बरारी पुल घाट पर भागलपुर, बांका, नौगछिया सहित पड़ोसी राज्य झारखंड से पहुंचकर लोग आस्था की डुबकी लगाते दिखे। हालांकि गंगा स्नान के दौरान गंगा तट पर दलदल और कचरे का अंबार रहने से श्रद्धालुओं को काफी कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ा।
गंगा स्नान करने आए हैं।
कल से पर्व है।
कल से पर्व है, आज ही गंगा स्नान करने आए हुए हैं।
ठीक।
कितना आस्था जुड़ा हुआ है इससे?
बहुत दिन से होते हैं।
कितना दिन से कर रहे हैं?
बहुत दिन से कर रहे हैं।
फिर भी कितना दिन से, क्या साल से अनुमान?
कई साल के कम से कम पच्चीस साल से।
पच्चीस साल से।
हम्म।
स्नान करने आए हैं गंगा नहाने।
कितने दिन से छठ कर रहे हैं?
कर रहे हैं दस बीस साल से।
कितना आस्था जुटा है इस पर्व से? बहुत पर्व है बिहार में, लेकिन इस पर्व में कुछ ज़्यादा ही आस्था नज़र आता है।
हाँ बहुत ज़्यादा है।
नौगछिया पुलिस जिला में एसपी सुशांत कुमार सरोज के नेतृत्व में अपराधी लगातार गिरफ़्तार हो रहे हैं। सभी थाने के अधिकारियों को सक्रिय रखा गया है और किसी भी तरह की सूचना पर त्वरित कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं। ताज़ा घटना में खरीक थाना क्षेत्र अंतर्गत एन इकतीस पर कुछ अपराधी अवैध हथियार के साथ आपराधिक घटना को अंजाम देने पहुँचे। सूचना मिलते ही त्वरित कार्रवाई करते हुए नौगछिया एसडीपीओ के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। गठित टीम जब गणेशपुर गाँव पहुँची तो पुलिस गाड़ी को देखकर तीनों युवक भागने लगे। उसमें से एक तो फरार हो गया, लेकिन दो को दबोच लिया गया। गिरफ़्तार अपराधी में से खरीक थाना क्षेत्र के बिस्पुरिया के सुरेश चंद्र यादव का पुत्र रोशन कुमार व मुंगेर के बरियारपुर थाना क्षेत्र का कल्याणपुर के भोला मोदी का पुत्र अभिषेक कुमार शामिल है। नौगछिया एसडीपीओ दिलीप कुमार ने बताया कि दोनों के पास से एक पिस्टल, एक ज़िंदा कारतूस, दो मोबाइल बरामद किया गया है। दोनों शराब पिए हुए थे। आर्म्स और उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है।
खैरपुर खरीक थाना।
खैरपुर खरीक थाना में।
हाँ हाँ ये नोटोरियस क्रिमिनल है पहले का। और हमारे ज़िले में तो इसके ऊपर कोई केस नहीं है, लेकिन बेगूसराय में एक मर्डर के केस में वांटेड है। हम लोगों ने पहले भी इसको पकड़ा था, लेकिन बेगूसराय और खगड़िया पुलिस इसको रिमांड नहीं कर पाई और वो जेल से निकल गया। लेकिन लगातार इसके बारे में इलेक्शन के टाइम में भी और इलेक्शन से पहले भी सूचना मिलते रहा है कि ये व्यक्ति दहशत पैदा कर रहा है लोगों के बीच में।
हम्म हम्म।
तो इसमें हम लगता है कि पिछले छः महीने से हम लोग इसमें लगे हुए थे, काफ़ी सर्विलांस वगैरह सब चल रहा था। इलेक्शन के दौरान तो इसकी गिरफ्तारी नहीं हो पाई, लेकिन कल इसकी गिरफ्तारी हुई है।
हाँ।
हाँ, और इसमें हमारा मुख्य भूमिका निभाए हैं एस एच ओ खरीक हैं, उनकी टीम है और डी I you की टीम है, और इसमें भागलपुर की टीम भी सहयोग में थी।
अच्छा।
इनके ऊपर में 302 का केस बेगूसराय में पेंडिंग है, तो हम लोग पकड़ के उनको हैंड ओवर कर देंगे। और ये काफ़ी नोटोरियस क्रिमिनल है।
काली प्रतिमा की विसर्जन के दौरान स्थानीय शरारती तत्वों ने सड़क पर बम पटक दिया, जिससे ड्यूटी में तैनात दो पुलिसकर्मी घायल हो गए। मिली जानकारी के मुताबिक नाथनगर इलाके में मां काली की प्रतिमा का विसर्जन हो रहा था। उसी दौरान मस्कन बरारी की प्रतिमा की विसर्जन शोभा यात्रा के दौरान शरारती तत्वों ने सड़क पर बम पटक दिया, जिससे नाथनगर थाना के एएसआई मुकेश कुमार सिंह और एसआई धर्मेंद्र कुमार दोनों जख्मी हो गए। दोनों को बेहतर इलाज के लिए रेफरल अस्पताल नाथनगर में भर्ती कराया गया। वहीं इलाके में पुलिस शरारती तत्वों की पहचान कर कार्रवाई में जुट गई है। आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे को खंगाला जा रहा है।
bhagalpur में 24 घंटे तक चलने वाली मां काली की विसर्जन शोभा यात्रा स्टेशन चौक से अहले सुबह प्रारंभ हुई। शोभा यात्रा में शामिल होने के लिए बांका, मुंगेर, नौगछिया सहित पड़ोसी राज्य झारखंड से बड़ी संख्या में श्रद्धालु सड़क पर उतरे। पाँच किलोमीटर लंबी शोभा यात्रा के दौरान श्रद्धालुओं को होने वाली परेशानियों को लेकर bhagalpur के कोतवाली चौक पर कैंप बिहार के द्वारा निःशुल्क जल सेवा कैंप लगाया गया। संस्था की संयोजिका और भाजपा नेत्री डॉक्टर प्रीति शेखर के द्वारा आयोजित शिविर के दौरान बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं को जल पिलाया गया। इस दौरान संस्था के राजेश टंडन, मनीष मिश्रा, स्वीटी कुमारी सहित बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए।
काली पूजा विसर्जन शोभा यात्रा bhagalpur में जो होती है वो बहुत ही ऐतिहासिक और बहुत ही गौरवशाली ढंग से मनाया जाता है। इस विसर्जन शोभा यात्रा में श्रद्धालु बड़ी संख्या में जुटते हैं और न सिर्फ शहरी क्षेत्र के लोग बल्कि ग्रामीण क्षेत्र से भी बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर जुटते हैं और काली माता का दर्शन करते हैं। और इस क्रम में जो विसर्जन शोभा मार्ग है उसमें कैंप बिहार परिवार की तरफ से जल सेवा का कार्यक्रम रखा गया है जो प्रातः सात बजे से चल रहा है और जब तक अंतिम प्रतिमा जब तक यहाँ से आगे नहीं बढ़ जाती तब तक यह सेवा अनवरत चालू प्रारंभ रहेगी।
नौगछिया पुलिस जिला के खरीक थाना क्षेत्र के नवादा में मेला देखकर लौट रहे पंच प्रत्याशी अखिलेश्वर मंडल को अपराधियों ने गोली मारकर बुरी तरह से जख्मी कर दिया। आनन फानन में परिजनों ने मायागंज अस्पताल में उसे भर्ती करवाया। अखिलेश्वर मंडल के पुत्र राहुल ने बताया कि उनके पापा इससे पहले पंच थे और इस बार भी पंच का नामांकन दाखिल किए थे। तीन तारीख को इलेक्शन हुआ था, अभी गिनती होना बाकी है। चुनाव को लेकर उनको गोली मारी गई है। राहुल ने बताया कि उनके पापा मेला देखकर लौट रहे थे, रास्ते में ही उन्हें गोली मार दी गई। राहुल ने खरी के ही प्रमोद मंडल के पुत्र कन्हैया मंडल और कामेश्वर मंडल के पुत्र सुगम मंडल पर आरोप लगाया है। हालाँकि घटना की सूचना पर खरीक थाना पुलिस घटना की छानबीन और अपराधियों की गिरफ्तारी में जुट गई है। सुल्तानगंज के महेसी गांव के रहने वाले 24 वर्षीय ऋतिक रोशन 2 नवंबर से घर से लापता है। इस बाबत पिता मुकेश चौधरी ने सुल्तानगंज थाने में आवेदन देकर बेटे की सकुशल बरामदगी की गुहार लगाई है। दिए गए आवेदन में बताया गया कि ऋतिक 2 नवंबर को दिन के डेढ़ बजे बाइक लेकर घर से निकला और सुल्तानगंज की ओर चला गया, जो अब तक लौटकर घर नहीं आया है। पूरे मामले को लेकर सुल्तानगंज थाना पुलिस मामले की जांच कर रही है। वहीं बेटे के लापता होने के बाद मां पिता का रो रो कर बुरा हाल है।